Hello friends, you all are welcome at Vector Educators. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और यहाँ पे मैं आपके साथ आज Antonyms का Part-5 डिस्कस करूँगी। Part 1, part 2, part 3 and part 4 मैंने आपके लिए ऑलरेडी बना दिया था। होप आपने वो वीडियो देख लिया होगा। तो अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम अपना Part-5 Antonyms का स्टार्ट करते हैं। और देखिए, जो पहला वर्ड आपको दिया है वो दिया है फ्रेल्टी। फ्रेल्टी का मतलब होता है weakness of a person's character, किसी व्यक्ति के चरित्र की दुर्बलता, इसे हम बोलेंगे फ्रेल्टी। अब इसका सही एंटोनिम हो जाएगा ऑप्शन डी स्ट्रेंथ। क्यों? क्योंकि फ्रेल्टी का मतलब अगर दुर्बलता है तो दुर्बलता का जो एंटोनिम होगा वो तो बल, शक्ति, ताकत, पावर ही होना चाहिए, इसीलिए फ्रेल्टी का एंटोनिम हो जाएगा ऑप्शन डी स्ट्रेंथ। अब जो दूसरे ऑप्शंस हैं उन ऑप्शंस के भी मीनिंग हम देखते हैं। देखिए, ऑप्शन ए है एनर्जी, एनर्जी मीन्स ऊर्जा। Option B is intensity, intensity means तीव्रता। Option C is vehemence, vehemence का मतलब होता है ग्रेट इंटेंसिटी ऑफ फीलिंग, मतलब पैशन किसी चीज़ के लिए, ईगरनेस किसी काम के लिए, इसे बोलेंगे हम विहमेंस, ठीक है। और ऑप्शन डी तो स्ट्रेंथ मैंने आपको बता ही दिया है। तो जो फ्रेल्टी हो जाएगा which means किसी व्यक्ति के चरित्र की दुर्बलता, उसका सही एंटोनिम हो जाएगा ऑप्शन डी स्ट्रेंथ, मतलब शक्ति, बल। नेक्स्ट हम अपना वर्ड देखते हैं। देखिए next word is hazy. Hazy का मतलब होता है नॉट क्लियर, कोई चीज़ जो कि क्लियर ना हो, धुंधली सी हो, अस्पष्ट हो, उसे बोलेंगे हेजी। अब इसका जो सही एंटोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी क्लियर, क्योंकि क्लियर का मतलब होता है एकदम साफ, that is easy to see, उसे बोलेंगे क्लियर। तो हेजी का एंटोनिम हो जाएगा क्लियर। अब ऑप्शन ए देखिए प्लेन। प्लेन का मतलब होता है large area of a flat land, कोई मैदानी क्षेत्र जिस पे दूर दूर तक कुछ ना हो, बस, अ, पेड़ वगैरह हो, उसे हम बोलेंगे प्लेन एरिया। और प्लेन का एक और मीनिंग होता है, प्लेन का मतलब होता है ऐसी चीज जिसे देखने और समझने में आसानी हो, उसे बोलेंगे plain. Option B is light. Light का मतलब होता है हल्का या फिर प्रकाश। Option C clear, that means something that is easy to see, easy to understand. Option D is dull. Dull मतलब फीका सा, बेरंग सा, ठीक है। तो यहाँ पे हेजी मीन्स नॉट क्लियर और इसका एंटोनिम हो जाएगा ऑप्शन सी क्लियर।
नेक्स्ट वर्ड है असेटिसिज्म। असेटिसिज्म का मतलब होता है चेस्टिटी, सेलिबसी, मतलब संन्यासी, ये मतलब होता है असेटिसिज्म का। और यहाँ पे इसका एंटोनिम हो जाएगा ऑप्शन बी लग्जरी, क्योंकि लग्जरी का मतलब होता है a very comfortable and enjoyable situation, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा आरामदेह या फिर आनंद प्रिय स्थिति, इसे बोलेंगे हम लग्जरी। अब ऑप्शन ए देखिए कंफर्ट, कंफर्ट का मतलब होता है आराम, सुख सुविधा। ऑप्शन बी लग्जरी मैंने आपको अभी बताया। Option C is antisemitism. Option C जो है एंटीसेमिटिज्म, उसका मतलब होता है unfair treatment of Jewish people, मतलब जो यह-, यहूदी समाज के जो लोग हैं उनके प्रति भेदभाव, इसे बोलते हैं एंटीसेमिटिज्म। और option D is humility. Humility का मतलब होता है विनम्रता, मोडेस्टी, मतलब खुद को ये ना समझें कि मैं औरों से आगे हूँ, खुद को औरों से आगे जो ना समझे उसे बोलेंगे ह्यूमिलिटी की फीलिंग। होप आपको असेटिसिज्म का मीनिंग पता चला, संन्यासी जीवन, चेस्टिटी, सेलिबसी, और इसका जो एंटोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा option B luxury. Next word देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है जॉक्यूलर। जॉक्यूलर का मतलब होता है ह्यूमरस, अम्यूजिंग, मतलब थोड़ा मजाकिया नेचर का, मजाकिया स्वभाव का कोई इंसान होता है जो मजाक वगैरह ज़्यादा करता है, उसे बोलेंगे जॉक्यूलर। अब इसका जो एंटोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी मोरोस, क्योंकि मोरोस का मतलब होता है ग्लूमी, जो उदास रहता हो बहुत ज़्यादा, वो मतलब है मोरोस का। ऑप्शन ए देखिए मैरी, मैरी का मतलब हो जाएगा चीयरफुल, लाइवली, मतलब बहुत ज़्यादा खुश दिल, जिंदा दिल, बहुत ज़्यादा प्रसन्न रहता हो, उसे बोलेंगे मैरी। ऑप्शन बी मोरोस मैंने आपको बताया, उदास, gloomy. Option C is jugular. Jugular का मतलब होता है, अ, जो हमारी गर्दन है, जो नेक होती है, नेक में तीन बड़ी वेंस होती हैं, मतलब तीन बड़ी नसें होती हैं। उन तीन नसों में से जो एक सबसे बड़ी नस है उसका फंक्शन होता है कि वो हमारे हेड से हमारे हार्ट तक ब्लड को सर्कुलेट करती है, मतलब हमारे सिर से हमारे दिल तक जो खून है, खून को सर्कुलेट करती है, उस वेन को, उस नस को हम बोलते हैं jugular. Option D is juggler. Juggler का मतलब होता है ऐसा इंसान जो कि लोगों को मनोरंजन दिलाता हो, मतलब लोगों का मनोरंजन कराता हो, बाजीगर, इसे बोलेंगे हम लोग जगलर। तो होप आपको ये जो वर्ड दिया है जॉक्यूलर, इसका मीनिंग पता चला, मजाकिया स्वभाव वाला इंसान, और इसका एंटोनिम हो जाएगा option B morose. Next word देखते हैं ये दिया है आपको वर्ड जील। जील का मतलब होता है उत्साह, एंथुजियाज्म, और इसका एंटोनिम हो जाएगा ऑप्शन बी अपैथी, क्योंकि अपैथी का मतलब होता है उदासीनता, अनिच्छा, not being enthusiastic about anything, किसी भी चीज़ के लिए उत्साहित ना होना, इसे बोलेंगे हम apathy. Option A is disinterest, मतलब अनिच्छा, किसी काम में रुचि ना होना। ऑप्शन बी अपैथी मैंने आपको बताया। Option C is carelessness. Carelessness मतलब लापरवाही, सावधानी ना हो जिस काम में, उसे बोलेंगे carelessness. Then option D is hatred. Hatred means strong feeling of dislike, नफरत, घृणा, इसे बोलते हैं हेटर्ड। तो होप आपको जील का मीनिंग क्लियर है, विच मीन्स एंथुजियाज्म, और इसका सही एंटोनिम हो जाएगा ऑप्शन बी अपैथी। तो फ्रेंड्स, ये कुछ आज वर्ड मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं, इनके मीनिंग भी बताए और इनके एंटोनिम क्या होंगे ये भी हमने ऑप्शंस के थ्रू जानने की कोशिश की। होप आपको सारे वर्ड्स के मीनिंग क्लियर हैं और आपको ये वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स और जितने भी आपके कॉन्टैक्ट्स हैं उन सबके साथ शेयर कीजिए। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको जल्दी जल्दी नोटिफिकेशन मिल जाए। और आगे फिर मिलेंगे एक नए शो के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.